हाई फ्रेंज मैं हूं माने वेलकम टू मूवी शोवी दोस्तों आज मैं आपके साथ डिसक्स करने वाला हूं कोछ ऐसी 15 फिल्में जो मुझे लगता है जिनके अंदर बहुत गंभीर तरीके का अक्शन हुआ अब देखो यहां पर मैं अक्शन मूवी को डिफाइन करूँ हू इस तरीके का मैं यहां पर अक्शन डिसक्स करने वाला हूं तो for example movies like dhoom या movies like war इसके अंदर feature नहीं होगी तो मैं आपको पहली बदा दूँ हूँ थोड़ा सी साथ डिसकॉइंट हो जाए वो movie अलग type के अलग genre की हैं जहां पर बहुत जादा action जो है camera और VFX से भी होता है त आपर वह हमारे दिल के ओपर घरा भी तो मैं पहली movie शुरू करूंगा शोले से और शोले में बहुत ही जबर्दस तरीके से यहां पर action हुआ था दोस्तों needless to say वरलब यह iconic movie है इसके बारे में मैं बोलके इस movie को छोटा कर दूँआ वह मिरको बिल्कुल भी नहीं करना चाहि यहां पर even angry young man of those times अमिता बच्चन बहुत जबर्दस acting उन्होंने करी थी यहां पर बहुत जबर्दस action किया था वहां ही से उनकी वो लातों से जो वो मारा करते थे action किया करते थे बहुत जबर्दस था तो मेरी समझ के सबसे शोले कैसी movie थी जिसके अंदर बहुत ही raw तरीके चीजी होती है second के ओपर चलते हैं घातक जी से शुरू होती है जी का सिग्रिफिकेंट से मैं आगे बता हुआ तो घातक एक ऐसी movie थी जो सनी दोल की आई थी 90s के अंदर आई थी बेसी के लिए एक ऐसी movie थी जो मैं आपको बदा सकता हूं कि बहुत ही ज्यादा रह थी जिस तातिया को ने जिस तरीकी से डरा दिया था था तु बोले तो मैं भकू तू बोले तो मैं नाचू जो भी वो डालोग था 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 फ़्लाविसली आप से एक एट लाइंट यह जिए लई फ़िसली आ था पावर थी डिमन्स्ट्रेट अंट रह दू लेट थी जिए डिए र इसके बाद वो बोलता है कि यार तू भौकेगा तू भौकेगा एंद गाय इस देड तो वह बहुत जदा इंपक्टफुल सीन था और पागलपन था तो मुझे काफी जबदस लगा था उसके बाद उनकी मुवी आई थी गायल गायल आई थी इस एसिट समय के उपर जब सनी दोल को तुछा डाउन फॉल चल रहा था रचानक से फिर गायल और उनको नाशनल अवोर्ड भी मिला अब इसके लिए भी मैं क्या बूलू यह एसी मूवी जिससे वो पेचाने जाते हैं गायल जबर्स थी रॉपावर दिस फर्स तैम यहां पर बॉलिस्ट बड़ी सोटू से जहां पर नों डोले शोले दिखाये और बाकश बने वह थे बहुत जबर्स भी अगेन फोर्थ वले पे जो मरको मूवी बहुत अच्छे लगी थी वह थी गदर गदर के अंदर भी जै बोडी है वो डंड बेठक वाली टाइप है वो बिना दिखाई सनी पाजी ने ऐसा ड्रादन है कि मतलब पंप उखाड़ा पंप उखाड़ा के बाद मतलब थोड़ी देर के लिए सट्टे में आ जाते हैं कि यह पंप उखाड़ के मारा और वो एक तो सेकंड करना पॉज आता क्या क्या कर रहा है that's the highlight and that's the brilliance of a star who is able to justify that scene आप बिलीव करने लग जाते हो कि सणी दोल के रेली पुल आउट था हैंड पंप एंड किल सो मेनी पीपल तो अमेजिंग यार मुझे काफी ज्यादा वो अच्छा एक्ट लगा था और बहुत अच्छे तरीके से उसको पोरिग अगर आपने गुलाम देखिए तो उसके अंदर वो भी बॉक्सर बने वें ठीक ठाक बॉक्सिंग बॉक्सिंग चल रही होती है बट एंड का सीन जब वो शराच सक्सेना के साथ उनका बॉक्सिंग राउंड होता है मेरे को बहुत जबर्दस लगाता तो ही गेट्स बूट एक एसे बॉडी स्ट्रक्चर वले इंसान से शराच सक्सेना को पिटवा जेना जिसकी बॉडी टाइप इतनी सी है अगेंस्ट शराच सक्सेना उस भी बॉडी बॉडी बिल्डर फोर एज़ तो मुझे काफ़ी जबर्दस लगा और बहुत इंपक्फुल तरीके से गुलाम का लास्ट शॉट था तो मुझे बहुत मसा आया शिक्स्त मुवी में थोड़ा से पीछे जलते हैं यह है धर्मेंदर पाजी की मुवी है इसका नाम है गजब अब लोगों इसाद पता भी नहीं होगी होगी काफी पुरानी होगी यह शाद I think 70s की मुवी है इसमें डबल र जाएगा को उनके अंदर कितने ही वेरियेशन है फ्रॉम अ ब्लडी सूपर कॉमेडियन टू अ बैचारा टू अ फाइटर टू अ हीमन यार मतलब इतनना वेरियेशन आपको एक ही मुवी के अंदर दिखता है बहुत क्यूट से भी मुवी है बहुत ही पारफुल मुवी है बहुत अच्छा इसके अंदर आक्षियन है भाईयों का प्यार बहुत अच्छा तरीके से दिखाया गया है बहुत ही लवली मुवी है आप यह समझ लीजेजे के सलमान खन और अबास कान के मुवी आई थी ब्रदर हेलो ब्रदर करके अगर वो इतनी गंदी पिक्चर अगर बहुत अच्छी होती तो गजब बनती तो अब थोड़ा समाल गए होंगे अगर आप देखना जाते हैं तो मेरी कहल से यह देख रहा था यूट्यूब के ओपर फ्री में वैलेबल तो देख लेना बहुत जबर्दर्स मूवी है वान फ माइफ मैं फेवरेट चलते हैं इस म इतना मस्कुलर इतना फिट एंड वेरी प्रॉपर इन इस बॉड़ी स्ट्रक्चर यू नीड अन ओपोनेंट वू कैन रेली चैलेंज तो अपोनेंट कैसा चाहिए विद्धु जामवाल जैसा जो की मतलब सटकेल पागल ही किन डू एनिधिंग इस अनप्रडिक्टबल और तो उस तरीके से जब दोनों का एक शॉट भी आता जो पोस्टर रना था मस्कुलर हैं दोनों दूसरे का हाथ इस तरीके से पकड़े वें बहुत जबर्दस इनका आखरी फाइट सीन था विद्धु जामवाल ने बहुत अच्छी आटिंग करी ती इसके अंदर जोने प्र अबर पर टाइगर श्रॉफ के उपर इनकी जो एक ही मुवी मुझे आज तक जेन्मिल ली एक्षिन मुवी में विरकों काफी कन्विंसिंग रोल लगा अधर्वाइस बहुत ज्यादा जूटो कराटे हो जाते हैं बहुत ज्यादा रोप वो जाता है वो थी बागी बागी बागी वन में आपने देखाएगा उगा शान श्रत शर्दका शरद्रबशस्रट शरद्रबश का पूर्ग को विलन है साउट के हीरू है वह उठाके ले जाते हैं तो उनकी एक बिल्ल्णि होती है इतती लंभी बिल्णि होती है बहुत आरे फ्लोर शोते होते हो ठीम नदर हैं इंड कॉंबाइट के प्रफेज़ों अगरे चला रहे हो जैन्वेन अच्छल आर्ट्स हैं और आप एक फ्लोर से अखरी फ्लोर तक जब तक जातों आप थक जातों इस तरीके से यह शूट हुआ और जिस तरीके से सूचा और टाइर बना दिया इसको व्यूवर्स के लिए भी इतना अच्छा बना दिया बहुत जब अब चलते नाइंथ नंबर के ऊपर यह है कुमांडो वन और इसके अंदर विद्धू जामवाल हैं अब यह मुझे सिर्फ विद्धू जामवाल के स्टंच के लिए नहीं स्टंच वो एक चोटी सी गाड़ी की खिड़की के अंदर से निकल के चला जाता है फिर वो फ्लिप करके ठक करके टुंक्स्टन तदीके के कुछ मार देता है वो सब चीज़े तो चलो अपनी साइट है पर इसके डायलोग्स बूले की बहुत जादा था जिनको नहीं पता है मैं भूली जाता हुनका नाम बट इनको हमने देखा था पताल लोग में जो विलन थे इंस्पेक्टर साथ थे क्या नाम है हमका बहुत बहुतरी एन एक्टर है बड़े बड़े सिल्की वाल है एन्यवेस गूगल कर लेना प आइक श्रॉफ तोड़े एन ही कूड आइधि एक कूड प्रफॉर्म एनी कांड अस्ट तो उसका पेटेंटेड वो तो था ही कि हरिकॉप्टर से उड़ता लटकना है वो सब तो था ही इसमें अंदर सपोजटली वो हैवी डबलु डबलु एफ उस तैंके फाइटर्स के सा उसने फाइट करी थी और बॉड़ी डबल ऑफ अंडर्टेकर के साथ भी उसने काफी जबरदस फाइट करी थी उसको इठाना उसको फेंकना इतने हैवी आदमी को साथ फुटके आदमी को और इतने जज़य फ्लाइग केक्स यह वो काफी ज़य ज़यदा चीजे थी उसके तो अच्छा था विजुली भी बहुत अच्छी यहां पर फाइट्स को रिए लेवन्थ नमबर पे दोस्तों मैं यहां पर एक फीमेल लीड की बात करना चाहूंगा जो कि बहुत दमदार अक्टरस है मेरे समझ के साब से हम बहुत सी बारी कुछ ऐसे अक्टरस को नमबर वन म को खरजी ऐसी अक्टरस है जो को में बहुत कुछ करके लिखाया है उनके मुवी है मर्दानी इन फाइक टू भी बहुत जबदास्त है पर वन में सर्प्राइजिंग एलिमेंट था बिल्कुल मेरे लिए कि एक स्वीट लड़की कान बिकम सो देरिंग एंड सो लीथल करके कुछ कर दिया बहुत सी हमने मुवी में देखा है कि टू गिव सम बिट ओफ एंफसिस ऑन फीमेल कारेक्टर बदे गविं सम फिलिप्स अन अल अल अफ दाट ऐसा नहीं था यह थोड़ा सा रौ था लग रहा था मर्दानी पुलिस इंस्वेक्टर मारने कोशिश कर रह कि आप सोच रहोगे कि सल्मान खान भाई सब तो आये नहीं इतनी मसल असल बनाई इतना स्याधा वह सिक्स पैक्स बनाएं कभी कि मेरी बात ही नहीं है हाजी दबंग उनकी एक ऐसी मूवी है जो मुझे काफी जाधा पसंद है जिस जिस टाइं पे वह इस मूवी के स्क्रीन के उपर आये हैं तो बाकी जो ऑपनेंट है वह छोटा ही लगा है और ऐसा लग रहा था कि यह स्टार्टिंग से जो उनका सीन आता है जो फैक्टरी शॉट होता है जिसके नंदर जाके फर्स ताइम वह मारता है उस शॉट से लेके जब वह तेल के अंदर भीग जाता है और तो उस तरीके का जो आता है डायलोग भी आता है बहुत जबदस अक्षिन है उसके अंदर थोड़ा स्टाइलिश भी है बट अट अट थे सेम टाइम वह थोड़ा सा मर्दो वाला रौ है इस लाइक फिस्ट फाइट विच रिली लाइक तो मुच अफ़ गन शॉट और वह अट वह थोड़ा सफ एक टाइम के वाद बियॉंड थेंग वह थोड़ा फेक लगने लगता यह मुझे काफी ज़्यादा जबदस्त लगता है तेरवे नंबर पे दोस्तों मैं एक और आपको सर्प्राइज देने वाला हूं जैसे मैंने गुलाम का सर्प्राइज बताया थ नंबर पे तो तेरवे नंबर पे एक मूवी आ रहे थी आर राजकुमार शाहिद कपूर की और वो मूवी को फिर बाद में राजकुमार राजकुमार ऐसे तरह कुछ कर दिया गया था उसका नाम यह प्रभूदेवा ने बनाई थी और इतने छुटकू से बाड़ी के साथ शाहिद कपूर was made to fight Sonu Sudh was 6.1 inch tall and superbly well built उसके साथ उसको लड़ना है और वो fight जो थी वो real लगी थी and में उसको इतनी पटाई होती है शाहिद कपूर इतनी पटाई होती है विचारे को चक्कू भी लगते हैं गिरता भी है दफनाया भी जाता है बहुत कुछ होता है बट जिस तरीके से वो rise करता है दुबारा से वो काफी जादा अमेजिंग हो जाता है वो fight भी काफी अच्छी choreograph हुई थी I again don't know who's the fight master but one of the better fight sequences given that the hero did not have that kind of a body structure to fight the main villain जो इतना strong बलेस्ट है तो उस हिजब से काफी जादा मेरे को बढ़िया लगी और अब चलते हैं हम 14 नमबर पर थोड़ा और पीछे जाता हूँ एक जो fight जो मुझे काफी ज़़ा पसंद आई थी और वो एक iconic style बन गया हूँ और आज भी लोग उसको copy करने कोशिश करते हैं वो दिवार है दिवार के अंदर जब पहली बार अमिताब अच्चन वो factory shot again और वो factory के लाट डोर अंदर से बंद करते हैं और बोलते हैं तुम लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं और मैं तुमारा यहां इंतजार कर रहा हूँ और उसके बाद वो fight शुरू होती है it is all again fist fight that's the reason I liked it ropes से होती है घूसों से होती है लातों से होती है तो बहुत amazing है वो जो fight है उसके अंदर स्वाद ही कुछ अग है तो I really loved it मुझे ऐसा लगा कि यार यह हुई न मर्दों का ली बात but I'm not trying to be biased or I'm not trying to be sixist I'm just saying that certain movies depicted the hero in the raw crude format और वो ही मुझे अच्छा लगा इसके अंदर पंद्रवे नंबर वे जलते हैं आजके लास्ट मुवी ऐसे तो बहुत चारी है but अभी फिलाल के लिए 15 के लिस्ट मुझे लगा थोड़ी sensible list होगी वैसे भी 15 मिनिट का तो विड़ो होई गया है आपर timing देखा हूं दो मैं आगे यह वली जो मुवी है यह भी मुझे काफी सदया इंप्रैरिसिव लगे ती क्यों कि जितनी जितनी बार एसा लगा कि यार एसे बाली फिलिंग अन। इसमें बात करो है राफोड इसमें बताई ना जिसके अंदर action अच्छा हुआ उसके अंदर choreography बहुत अच्छी हुई है उसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा raw perk नहीं है उसके अंदर कोई gun fights बहुत ज़्यादा नहीं है उसके अंदर raw brutal force है जिससे hero apply करता है विलन्स जा उनके पपू चपू के उपर उचे वही पसल दाता है एकि आर भी अर डिखाने का है और जन्रीन करके दिखाने का यार यहीं नहीं उल्टा-पूल्टा डाल दिया थिर रखे कआमरा डाल दी है यसे यह बचा लेगा यार इसे और से में बर प democracy करना आख Earlier मैं अशुक्ष करना ये आउटसाइड टॉप 15 दोजिए ताफेहन preसंद आता है जब आशा टाकिया को ट्रेन में गुंडे लेके चले जाते हैं और फोन करता है एक बच्चा सलमान कान को और वो ट्रेन के अंदर आ जाता है और वो ऐसे खड़ा वावस पिलर के सामने है और बिल्कुल साइलेंट है हो और वो जब मारता है तो बिल्कुल ऐसा लगता है कि मेरी आखों में एंगर है वो कुछ नहीं बोल रहा है और बहुत पिटाई होती है एसे ही एक और अंगर वाला मुझे शॉट जो सलमान का अच्छा लगाता और बहुत ही बैकर मूँआ लगाता बहुत ही घटिया मूँई थी हो जैःभू में व्यू पक्रण बहुत में और अमbefore में स्पोण आता है भाई मेरे को ये कुछ करने लगे है और भाई इमेजिन कर रहा हुद है कि अगर मैं टाइम पे ना पहुचू तो ये मेरी भेहन के साथ क्या क्या कर लेगा टाइम पे पहुंच जाता है और उसकी आखो में आशू दर्ध मौर्द हुआ अशी वाली फेलिंग उसके एक्षन के इंदर दिख रही थी थोड़े से आशू निकल रहे है थोड़ा वो अपनी बहन को देख रहा है और वो सौरी फील कर रहा है कि मैं वोड जल्दी आना चाहता है मैं थोड़ा थाइम पाड़ कर रहा है और एक हाथ में उसके गड़न पकड़ी है और इसको मार रहा है पंच जोड़ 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 से तो वह अला सीमरी मेरे काल से बहुत अच्छा तरीके से खोरोग्राफ हुआ था अनफोर्चनलेटले लिव बहुत भुरी भरी थी ती बहुत ही घटिया थी थी वहाद रहा है वोड मिलना चाहता है तो अपसलमान काने अच्छी मोवी जी गरी ह और आपके पास जेनुइनली वो फोर्स है या पागलपन है तो आप दोनों को देख रहे होगे आप उस फैमिली मेंबर को भी देख रहे होगे कि I should have been there और आप विलन या जो भी पपू चपू उनको भी देख रहे होगे कि तू तो गया विटा आज बैसे वाला एनवेज तो यह मेरी टॉप 15 के लिस्ती जो मुझे लगता है काफी impactful movies थी अगर आपकी movies के अंदर है तो बहुत अच्छी बात है ranking इसके अंदर कोई मैंने करी नहीं है तो ऐसा मत सुचना कि कोई ranking दूल दर है रैंडमली जो मेरा मन करा मैंने उसके ranking कर दी थोड़ा आगे पीछे भी है लेकिन अगर आपकी कोई ऐसी movie है जिसके अंदर आपने observe करा कि बहुत ही तावट तो एक्षन है और जो मैंने cover नहीं किया discussion आगे बढ़ाते हैं चाहे तो आप इसमें comment कर देना चाहे तो इंस्टाग्राम पर मेरे साथ connect कर लो उसमें मेरा handle है movieshovy तो जल्दी मिलते हैं एक और review और एक और update के साथ needless to say अगर इतनी महनत कर रहे हैं तो बहुत नस्ती करने वाले हैं